Japanese language सीख के किस तरह से जापानीज़ मल्टीनेशनल कंपनीज़ में जॉब ले सकते हैं, एक दो साल में ही अपने पैकेज को 20-22 लाख का कर सकते हैं, Japan ट्रैवल कर सकते हैं, Japan में Japanese language को और डीपली सीख के, उनके कल्चर को और डीपली सीख के मिलियंस में कमा सकते हैं, वर्ल्ड ट्रैवल कर सकते हैं, अलग अलग कंट्रीज़ में जा सकते हैं और अपने करियर को और भी ज़्यादा फ्रूटफुल बना सकते हैं। ये आजकल का 2022 का हॉट ट्रेंडिंग टॉपिक बन चुका है। Japanese language फॉरेन लैंग्वेजेस में सबसे ज़्यादा स्कोप रखती है। अगर आप Japanese language को सीखते हैं तो और किसी टेक्निकल चीज़ को आपको सीखने की ज़रूरत नहीं होती है। ये एक बेसिक, एक कॉमन चीज़ बन चुकी है, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, बहुत सारा डेटा है इसके बारे में। लेकिन क्या Japanese language बहुत मुश्किल है? इसको कैसे सीखें, कहाँ से सीखें, जॉब इंटरव्यू कैसे क्लियर करें? Well now you have come to the right place. Welcome to the new Japanese language course, जिसमें हम Japanese language को बिल्कुल बिगनर लेवल से, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से सीखेंगे, उस लेवल तक जहां तक आपको जॉब मिल पाए, जॉब के आप इंटरव्यू को क्लियर कर पाएँ एक ही बार में, और उसके बाद भी Japanese language को यूज़ करके जॉब कर पाएँ। इस कोर्स में हम सब कुछ सीखेंगे, hiragana, katakana, kanji, spoken Japanese. हमारे स्टूडेंट्स के काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि मुझे इंग्लिश बिल्कुल भी नहीं आती तो क्या मैं Japanese language सीख सकता हूँ? तो इसका आंसर है हाँ, बिल्कुल हाँ। ये तो और भी अच्छी बात है कि आप इंग्लिश का यूज़ ना करके, क्योंकि इंग्लिश और जापानीज़ दोनों का स्ट्रक्चर बिल्कुल उल्टा है, इसलिए ही यही एक कारण है वर्ल्ड वाइड इसका ऐसा इंप्रेशन होने का कि ये Japanese language सीखना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये इंप्रेशन इंग्लिश स्पीकिंग लोगों ने ही फैलाया है। एनीवेज, हिंदी का लैंग्वेज लेवल बिल्कुल बिल्कुल जापानीज़ से मिलता जुलता है, इसका स्ट्रक्चर बिल्कुल मिलता जुलता है, इसकी ग्रामर बिल्कुल मिलती जुलती है, इसके बहुत सारे छोटे छोटे एक्सप्रेशंस, छोटे छोटे कहने के तरीके Japanese language से बिल्कुल मेल खाते हैं। तो इनफैक्ट Japanese language हम लोगों के लिए सीखना बहुत बहुत आसान है। दूसरा क्वेश्चन होता है स्टूडेंट्स का कि सर मुझे सच में Japanese language में जॉब मिल सकती है, 20-22 लाख का पैकेज, Japan में ट्रैवल, मुझे तो कुछ भी नहीं आता। तो इसका आंसर है हाँ, बिल्कुल हाँ, ऐसा बहुत सारे लोगों ने किया है, आज भी कर रहे हैं। तो ये सब छोटी छोटी बातें सीखते सीखते हम बहुत कुछ सीखेंगे Japanese language, Japanese culture के बारे में और जॉब्स इंटरव्यूज़ के बारे में। इस कोर्स में बहुत मज़ा आने वाला है, आपको कोई भी कोई भी डिफिकल्टी नहीं होगी, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम आगे आगे जाएंगे। So see you in the new Japanese language course of 2022 on India's one of the biggest online platforms. Sayonara.